सबी दोस्तों का स्वागत है वेलकम बैक आप लोगों के लिए बोर्ड के कुश्चन पेपर अपलोड कर रहा हूं इनको आप देख लें और अगर आपको वीडियो की स्पीड ज़्यादा लगती है तो वीडियो को पॉस करके आराम से कुश्चन पेपर को देखें जो ये कु स्वालूशन है वो भी मैंने डिस्क्रिप्टों बक्स में डाल दिया है आप अपने बोर्ड की प्ले लिस्ट मे क्लास वाली प्लेस्ट में जाकर कर देख सकते हैं अगर आपकी suppose करें आप MP board से हैं तो MP board class 10 exam papers के नाम से playlist होगी अगर आप RBC board में हैं तो RBSC class 10 exam papers के नाम से playlist होगी सारी की सारी papers की जो playlist है वो description box में दे रखी है वहाँ से आप अपनी जो भी requirement है आपको subject की उसके question papers आप वहाँ से download भी कर सकते हैं देख भी सकते हैं तो description box में आपको question paper आपके previous year के जितने भी question paper है 2019 के 18 के 17 के plus solutions और जो आपके latest paper exam हो रहे हैं उनके भी solutions और उनके question paper सभी इस जो चैनल पर available करा रहा हूं है चाहे हो आप किसी भी board से हो वो issue नहीं करता वो matter नहीं करता और दूसरी बात बता दू मैं आपको अगर आपको video की quality अच्छी नहीं लगती या साफ नहीं दिखा रहे हैं यूटूब पर कोई भी video देख रहे हैं तो उसके लिए बता रहा हूं है तो उन वीडियो को देखने के लिए जब आप video कोई भी play करते हैं तो play करते समय या play करने के बाद एक video पर tap करेंगे तो video के चार कोन ही होते हैं चोथे कोना जो आपका होगा right hand का उपर वाला कोना चोथा कोना जो right hand में उपर वाला होगा वहाँ पर जैसे ही आप click करेंगे वीडियो पर एक बार वीडियो पर click करते हैं वहाँ पर तीन डॉट दिखाए देंगे उस तीन डॉट पर एक बार click करें और click करने के बाद आप देख पाएंगे कि एक नया window खुला हुआ है चोटा सा pop window वहीं पर और उस पर लिखा है quality का option उस quality के option पर click करें वहाँ पर आप देखेंगे 144 से quality शुरू होते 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 बढ़ती जाएगी तो आप कम से कम 380 या फिर 420 P select करें जितनी बढ़िया quality चाहिए उतना ज्यादा आपको value select करनी पड़ेगी वह automatic बिल्कुल HD में चलने लगेगा लेकिन आपकी speed जो है वो net के पर depend करती है नेट आपका ठीक ठाक चल रहा है तो आपके वह quality select करेंगे वह चल जाएगी तो आसा करता हूं आपको यह information सही लगी होगी YouTube पर कोई वीडियो देखते हैं उसकी quality इसी तरह से सही होती है अब इस paper की बात करूं तो यह जो paper है आगर आप देख पा रहे हैं तो इन papers के सारे questions को देखिए प्लस previous previous जो previous year के questions है उनको भी देखिए तो उसमें क्या है आपको एक value और एक फाइदा होगा जिन्होंने exam दे दिया वो तो direct solution देख सकते हैं इसका जो मैंने description box में playlist के अंदर provide करा रखी है और जो question paper देखना चाते हैं उनके लिए मैं बता दूँ यह question paper देखने का benefit क्या है तो benefit यह हर question को आपको यहाँ पर detail में समझाओंगा नहीं क्योंकि यह question paper है तो इसको ज़्यादा समझाने की ज़रूत नहीं होती है आप खुद देख सकते हैं कि कौन-कौन से question paper में कौन-कौन से question आ रहे हैं और previous year कौन से question आए उससे last year कौन से question आ है कौन सी probability है जो इस साल वो question repeat होगा या इस साल नया जो question आएगा वो प्लस आप अगर exam के question papers को आप solve करते हैं उसी duration में जैसे कि आप मान लीजिए question paper का time दे रखा है तीन घंटे का तो तीन घंटे में ही आप उस paper को solve करते हैं अगर आपने चार-पांच paper solve कर दिये एक महिने के अंदर अंदर प्रैक्टिस करते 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 आपने तीन घंटे में तीस question को solve कर दिया तो आपकी इतनी अच्छी practice हो गई कि आप exam में जाकर के तीन घंटे आपको बहुत easy लगेंगा आप सोचोगा कि मैं तो करेंगे आप नहीं करेंगे उस question को तो zero मिलेंगे मिलेंगे लेकिन अगर आपने उस question को कर दिया और गलत भी कर दिया और by chance examiner ने उसमें marks दे दिये तो आपके तो बल्ले-बल्ले हो गए आपको तो profit हो गया बट एक चीज़ और बताता हूं क्यों करना जरूरी है देखिए कभी कभी क्या होता इस students के passing marks भी नहीं आ पाते हैं तो वो होते हैं grace के इंदजार में उनको चाहिए grace अब grace कैसे मिलेगी तो grace लेने के लिए कोई भी question attempt होना चाहिए जिसमें अगर teacher ने आपको marks दे दिये हैं लेकिन अब marks बढ़ाने हैं उसको आपको grace से पास करना है आप अटक गए हैं तो उसके लिए जरूरी होता है ये एक छोटा सा जो logic है उसमें होता है question गलत पे marks देना ताकि teacher blank copy पे marks नहीं देगा कहीं नहीं गलत आंसर में भी marks दे सकता है आपको पास करने के लिए कि उन्वरसिटी का rule होता है कि जो बच्चे एक या दो नंबर से तीन न marks मिल जाते हैं ठीक है तो आसा करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी शेयर सब्सक्राइब और लाइक का बटन प्रेस करना बिल्कुल भी न भूलें अपने दोस्तों के साथ शेयर करते ताकि उनको भी इन्फोर्मेशन और यह वीडियो उन तक पहुंच पह आपके मॉबाइल स्क्रीन पर और आपके मैसेज बॉक्स में होगी तो उसके लिए तयार हैं और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और एक्जामिनेशन के लिए आपके बेस्ट आफ लग